Hello everyone, welcome to MS Educational TV. D.EL.ED यानी कि जेबीटी का जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो अपने रिजल्ट से खुश नहीं हैं, उनको लगता है कि जो Marks हमें दिए गए हैं वो कम हैं, तो वो अपने जो है Marks बढ़वाने के लिए revaluation या फिर rechecking का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा revaluation और rechecking में क्या डिफरेंस है, कौन सा फॉर्म आपको अप्लाई करना चाहिए और इसकी फ़ीस क्या रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर आपको जो है यहाँ पे हिंदी में मिल जाएगा, नीचे यहाँ पे आप चलेंगे तो इंग्लिश में यहाँ पे आपको जो इंस्ट्रक्शन शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको जो है डिटेल में बता देता हूँ हिंदी में। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं revaluation के बारे में, जिसको बोलते हैं हम पुनर्मूल्यांकन। सबसे पहले हम जो revaluation क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखो, revaluation का मतलब ये होता है कि कंप्लीट पेपर को किसी और टीचर के द्वारा दोबारा से चेक करवाना, यानी कि कोई और टीचर जो है उसी पेपर को दोबारा से चेक करेगा, उसमें जो Marks दिए गए हैं, जैसे किसी क्वेश्चन में कोई Marks दे दिए, या जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन में टीचर ने दो Marks दे रखे हैं पहले, तो उनको क्या किया जाएगा, उन दो जो Marks हैं उनको किसी भी जो है कागज़ से उसको हाइड कर दिया जाएगा और जो अलग टीचर है वो दोबारा से उस क्वेश्चन की मार्किंग करेगा, यानी कि सभी क्वेश्चनों को दोबारा से चेक करेगा और अपने अकॉर्डिंग नंबर देगा। उसको लगता है कि इसमें मैं मुझे तीन नंबर देने चाहिए, तो पहले वाले जो नंबर हैं उनको भूल जाएंगे और दोबारा से वो नंबर देगा। इसी को जो है revaluation बोलते हैं, यानी कि पुनर्मूल्यांकन। एक होता है rechecking. Rechecking का मतलब क्या होता है, उसमें केवल जो आपके क्वेश्चन जो हैं उनके जितने Marks दिए गए हैं उनको काउंट किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर्मूल्यांकन हेतु महत्वपूर्ण विनियम या फिर निर्देश, यानी कि revaluation के बारे में। तो इसमें पहला पॉइंट है पुनर्मूल्यांकन के लिए आवेदन तथा शुल्क परिणाम घोषित होने की तिथि से 20 दिन के अंदर अंदर केवल ऑनलाइन प्राप्त किए जाने का प्रावधान है, अन्य किसी भी माध्यम से प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि जिस दिन भी आपका रिजल्ट जारी होता है उसके 20 दिन के अंदर अंदर आप जो है revaluation का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और जो फॉर्म है ऑनलाइन भरे जाएगा। इसके अलावा अगर आप ऑफलाइन जो है फॉर्म भरते हैं तो उसको इनवैलिड माना जाएगा। सेकंड पॉइंट देखिए, यहाँ पे सेकंड पॉइंट में बताया गया है उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर्मूल्यांकन उपरांत परीक्षार्थियों के अंतिम परिणाम की सूचना बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाती है। यानी कि जब भी आपका revaluation हो जाएगा तो उसके बाद जो आपका रिजल्ट है वो आपको बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर जो है मिल जाएगा, वहाँ से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट की बात करें revaluation के अंदर तो सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी यानी कि ओपन और रेगुलर, साथ ही साथ यहाँ पे आप देखते हैं d.El.ed, D.ED, jbt की परीक्षा में किसी विषय में 90% से अधिक अंक अर्जित होने वाले परीक्षार्थी भी अब उस विषय की उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर्मूल्यांकन हेतु आवेदन कर सकते हैं। यानी कि किसी कैंडिडेट के d.El.ed या jbt में यदि 90% से अधिक Marks हैं और वो चाहता है कि मैं और जो है इंप्रूवमेंट करना चाहता हूँ, तो वो भी जो revaluation का फॉर्म अप्लाई कर सकता है।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, पॉइंट नंबर फोर, यहाँ पे बताया गया है कि रिवोल्यूशन का जो शुल्क है हज़ार रुपये प्रति उत्तर पुस्तिका या विषय रहेगा। यानी कि यदि आप एक सब्जेक्ट के लिए जो है रिवोल्यूशन का फॉर्म भरते हैं तो आपको हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। यदि आप दो सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। तीन सब्जेक्ट के लिए यदि आप रिवोल्यूशन का फॉर्म भरते हैं तो आपको तीन हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। फिर नेक्स्ट यहाँ पे बताया गया है बीपीएल कैंडिडेट के लिए देखिए यहाँ पे कुछ जो है राहत दी गई है। बीपीएल परीक्षार्थी के लिए पुनर्मूल्यांकन जो शुल्क है वो आठ सौ रुपये रहेगा, यानी कि कोई बीपीएल कैंडिडेट है तो उसको केवल आठ सौ रुपये देने पड़ेंगे पर सब्जेक्ट, यानी कि पर जो है उत्तर पुस्तिका। तथा ऑनलाइन आवेदन के साथ बीपीएल कार्ड की एक प्रति संलग्न करना अनिवार्य है, यानी कि बीपीएल कार्ड की जो फोटो है वो साथ में अटैच अटैच होगी, वो कंपलसरी है। एक परीक्षा परीक्षार्थी द्वारा एक या अधिक विषय हेतु एक ही आवेदन पत्र भरा जाएगा। पुनर्मूल्यांकन हेतु जमा शुल्क वापस नहीं किया जाएगा। यदि आपको एक या एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के लिए जो है रिवोल्यूशन का फॉर्म अप्लाई करना है तो एक ही फॉर्म में आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, आपको अलग अलग फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। और यदि आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो शुल्क जो आपका वापस नहीं होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आप फीस देख सकते हैं, जो है हज़ार रुपये लगेगी रिवोल्यूशन की फ़ीस, बाकी यहाँ पे जो है आठ सौ रुपये लगेगी बीपीएल की। फिफ्थ पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे देखिए उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर्मूल्यांकन उपरांत यदि किसी परीक्षार्थी के किसी विषय में पंद्रह प्रतिशत से अधिक अंक बढ़ते हैं तो ऐसी स्थिति में हज़ार रुपये में से छः सौ रुपये व आठ सौ रुपये में से चार सौ अस्सी रुपये परीक्षार्थी को बोर्ड बैठक दिनांक इकतीस दस दो हज़ार उन्नीस के अनुच्छेद संख्या छः के लिए छः में लिए गए निर्णय अनुसार उसके बैंक खाते में जमा कर दिए जाएंगे। यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि यदि किसी कैंडिडेट के पंद्रह प्रतिशत से अधिक Marks बढ़ते हैं किसी सब्जेक्ट में तो उसके जो हज़ार रुपये फीस है ना, उसमें से उसको छः सौ रुपये वापस मिल जाएंगे। और यदि वो बीपीएल का कैंडिडेट है तो उसके आठ सौ में से जो है चार सौ अस्सी रुपये जो वापस मिल जाएंगे और ये आपके उसी बैंक खाते में आएंगे जिससे जो आपने फॉर्म भरते टाइम आपने दिया था। सिक्स पॉइंट की बात करें यहाँ पे देखिए रिवोल्यूशन उपरांत यानी कि पुनर्मूल्यांकन उपरांत यदि किसी परीक्षार्थी के किसी विषय में एक अंक भी बढ़ेगा तो वह अंक भी उसके उस विषय में कुल अंकों में जोड़ दिया जाएगा। इसी तरह यदि पुनर्मूल्यांकन में किसी विषय में अंक कम होंगे तो पहले अर्जित किए हुए अंक मान्य होंगे। ये पॉइंट थोड़ा सा आपको अच्छे से समझ लेना है। देखिए इसी में जो है ये पॉइंट में जो है यहाँ पे खास बात है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी पॉइंट है जो कि अच्छा भी है। देखिए इस पॉइंट में क्या बताया गया है, इसको आप ध्यान से समझेंगे। इसमें बताया गया है कि यदि किसी कैंडिडेट का यदि एक Marks भी बढ़ता है, यानी कि अगर उसका एक नंबर भी बढ़ेगा ना, तो उसके जो विषय में जो भी अंक हैं उनमें एक नंबर जोड़ दिया जाएगा। यानी कि किसी कैंडिडेट के बावन नंबर बन रहे हैं और जब दोबारा से रिवैल्यूएशन किया गया तो टीचर ने दोबारा पेपर चेक किया तो उसका एक नंबर बढ़ गया, तो अब उस टीचर उसको तिरपन नंबर देगा। ये मत सोचना कि एक नंबर का क्या बढ़ाएंगे, बिल्कुल एक नंबर अगर बढ़ रहा है तो वो बढ़ा के आपको दिया जाएगा।
और यदि बाय द चांस यहाँ पे बताया गया यदि आपके किसी विषय में जो अंक कम होंगे, यानी कि किसी टीचर ने चेक किया पेपर, पहले आपके बावन नंबर थे और किसी स्ट्रिक्ट टीचर ने जो आपका पेपर चेक कर दिया और आपको नंबर दे दिए पैंतालीस, तो अब आपके पैंतालीस नंबर नहीं रहेंगे, आपके पहले वाले जो बावन नंबर हैं वही माने जाएंगे। तो बहुत अच्छी बात है ये, तो आपको इसमें डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यदि पुनर्मूल्यांकन में नंबर बढ़ेंगे तो आपके जो लेटेस्ट नंबर जो बढ़ाए गए हैं वो जो अकाउंट किए जाएंगे, और यदि आपके नंबर कम होते हैं तो कम वाले नंबरों को नहीं गिना जाएगा, जो पहले नंबर थे उनको जो माना जाएगा। तो ये जो है बहुत अच्छी बात है। सेवन पॉइंट की बात करें, यदि किसी विषय की उत्तर पुस्तिका के पुनर्मूल्यांकन उपरांत पंद्रह प्रतिशत या उससे अधिक अंक बढ़ते हैं तो उस उत्तर पुस्तिका को तीसरे परीक्षक के पास भेजकर पुनर्मूल्यांकन करवाया जाएगा। उस अवस्था में दूसरे और तीसरे परीक्षकों द्वारा दिए गए अंकों की औसत के अनुसार निर्धारित नियमानुसार अंक निर्धारित किए जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए बताया गया है यदि रिवोल्यूशन के टाइम यदि एक जो है दोबारा से कोई चेक करता है और उसके पंद्रह प्रतिशत से अधिक जो है Marks बढ़ते हैं तो वो जो है उत्तर पुस्तिका जो है तीसरे परीक्षक के पास भेजी जाएगी, यानी कि कोई तीसरा जो है टीचर उसको चेक करेगा। और उसके बाद मान लेते हैं पहले जो किसी स्टूडेंट के बावन नंबर थे और किसी और टीचर ने चेक किया तो उसके नंबर दे दिए चौवन, और फिर तीसरे जो टीचर है उसने चेक किया उसको नंबर दे दिया यहाँ पे छप्पन। अब यहाँ पे कन्फ्यूजन हो गया, तो क्या किया जाएगा कि इन दोनों का जो बीच का नंबर होगा ना वो उस कैंडिडेट को दे दिया जाएगा, कि उसके जो है पचपन नंबर दे दिए जाएंगे, यानी कि सेकंड और थर्ड में जिसने चेक किया था ना उनका एवरेज निकाल के उसको जो है नंबर दे दिए जाएंगे। एट्थ पॉइंट में यहाँ पे बताया गया कि अधूरा फार्म बिना शुल्क प्राप्त फार्म सीधा रद्द कर दिया जाएगा वह परीक्षार्थी इस संदर्भ में कोई दावा स्वीकार नहीं होगा, वैसी स्थिति में कोई फीस वापस नहीं होगी। यानी कि यदि आपने फॉर्म पूरा नहीं भरा है, आपने फीस जमा नहीं करवाई है, तो आपका जो फॉर्म है उसको रद्द कर दिया जाएगा और जो फीस है वो आपको वापस नहीं मिलेगी, इसका आपको ध्यान रखना है। नाइन्थ पॉइंट में यहाँ पे बताया गया कि परीक्षार्थी को पुनर्मूल्यांकन की सुविधा केवल उत्तर पुस्तिका उपलब्ध होने की स्थिति में ही दी जाएगी। यदि किसी कारण से उत्तर पुस्तिका उपलब्ध नहीं होती है तो परीक्षार्थी की प्राप्तांक सूची में दर्शाए गए अंक ही मान्य होंगे। ऐसी स्थिति में कार्यालय पुनर्मूल्यांकन करने के लिए बाध्य नहीं होगा और आवेदनकर्ता को शुल्क वापस उससे संबंधित बैंक खाते में जमा कर दिया जाएगा। ठीक है, इस पॉइंट का देखिए मतलब क्या मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे बताया गया कि बाय द चांस आपने रिवोल्यूशन का फॉर्म भरा और आपकी आंसर शीट नहीं मिली। देखो आंसर शीट न मिलने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है जो है ख़राब हो जाए, पुरानी हो जाए, या फिर गुम हो जाए, या फिर मुश्त जो है वगैरह काट दें उसको, कोई भी रीज़न मान सकते हो आप। यानी कि आपके आंसर शीट आप उनको मिली नहीं है, तो इस कंडीशन में जितने आपके नंबर दिए गए ना वही आपके जो मान्य होंगे और आपका जो फीस की जो है वो आपको उसी खाते में भेज दी जाएगी। वैसे दो बहुत सारे बहुत कम ही केसों में होता है, बाकी जो है यहाँ पे फिर भी दिखाया गया है क्योंकि बहुत सारे कम केस होते हैं जिसमें आंसर शीट नहीं मिले, लगभग मिली जाती है, लेकिन अगर किसी में नहीं मिलेगी तो यहाँ पे बताया गया कि हम बाध्य नहीं होंगे कि आपका जो है पुनर्मूल्यांकन करें।
टेंथ पॉइंट में बताया गया कि अंकित उत्तर पुस्तिका विद्यार्थी उसके माता पिता अभिभावक को किसी भी अवस्था में नहीं दिखाई जाएगी। यानी कि जो आंसर शीट है वो कैंडिडेट को, उसके माता पिता को या फिर कोई फैमिली मेम्बर है, रिलेटिव है, उसको नहीं दिखाई जाएगी किसी भी कंडीशन में। उत्तर पुस्तिका का पुनर्मूल्यांकन केवल लिखित परीक्षा संबंधी विषयों का ही करवाया जा सकता है और बोर्ड नियमानुसार ही पुनर्मूल्यांकन कार्य कार्यवाही करेगा, बारे कार्यवाही करेगा। यानी कि केवल जो है रिवोल्यूशन उसी सब्जेक्ट का होगा जिसमें आपकी लिखित परीक्षा हुई है। मान लेते हैं डायरेक्ट प्रमोट किया गया हो या फिर कोई ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें ओनली प्रैक्टिकल हो, यानी कि प्रैक्टिकल बेस पे आपके नंबर हैं, तो उस केस में जो आपका रिवोल्यूशन नहीं हो पाएगा। केवल जो लिखित जो परीक्षा आपकी हुई है जिसमें रिटर्न एग्जाम हुआ है, केवल उसका रिवोल्यूशन होगा। ट्वेल्थ पॉइंट की बात करें कि पुनर्मूल्यांकन के संबंध में किसी प्रकार की कानूनी कार्रवाई केवल भिवानी स्थित न्यायालय में की जाएगी। यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको लगता है कि मुझे तो मेरी आंसर शीट देखनी है, जो कि आपको इसमें देखिए टेंथ पॉइंट में बताया गया कि आंसर शीट आपको नहीं दिखाई जाएगी, तो वो यहाँ पे जो है केस वगैरह करना चाहे तो केवल भिवानी कोर्ट में कर सकता है और फिर उसको जो है चेक कर सकता है। उनको लगता है कि मेरे जो Marks वगैरह दिए गए हैं दोबारा rechecking में भी जो मेरा सॉल्यूशन नहीं हुआ, तो वो फिर से जो अप्लाई कोर्ट में केस कर सकता है। फिर यहाँ पे देखिए इंग्लिश में बताया गया कि रेवोल्यूशन के बारे में जो है इसको आप पढ़ सकते हैं। वैसे मैंने वेब, मेरी वेबसाइट के ऊपर ये कंप्लीट आर्टिकल अपलोड किया हुआ है, उसको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे पुनः जांच के लिए आवेदन करने हेतु महत्वपूर्ण निर्देश। पुनः जांच का मतलब क्या होता है? rechecking. यदि हम नीचे डिस्कस करें तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन इंग्लिश में आप पढ़ सकते हैं। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन rechecking, rechecking के बारे में क्या क्या पॉइंट है, तो इसमें सबसे पहला पॉइंट यही है देखिए कि पुनः जांच के लिए आवेदन तथा शुल्क परिणाम जो है परिणाम घोषित होने की तिथि के से 20 दिन के अंदर अंदर केवल ऑनलाइन प्राप्त करने का प्रावधान है, अन्य किसी भी माध्यम से प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि जो यदि आप rechecking का फॉर्म भर रहे हैं तो वो भी आपको रिजल्ट घोषित होने के 20 दिन के अंदर अंदर आपको भरना है और ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, ऑफलाइन आपका जो है वैलिड नहीं होगा। सेकंड पॉइंट की बात करें तो rechecking की जो फीस रहेगी ढाई सौ रुपये रहेगी प्रति उत्तर पुस्तिका। यानी यदि आपको जो है एक सब्जेक्ट की rechecking करवाते हैं तो आपको ढाई सौ रुपये लगेंगे, दो की आप करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे, तीन की आप करते हैं तो साढ़े सात सौ रुपये। इस तरीके से आपको rechecking की फीस लगेगी। थर्ड पॉइंट में यहाँ पे बताया गया कि अधूरा फार्म या बिना शुल्क प्राप्त फार्म रद्द कर दिया जाएगा वह परीक्षार्थी को इस संदर्भ में कोई दावा स्वीकार नहीं होगा। वैसी स्थिति में कोई फीस वापस नहीं होगी। यदि आप फार्म अच्छे से नहीं भरते हैं, फीस जमा नहीं करवाते हैं, तो आपका जो है जो यहाँ पे जो आप rechecking का फॉर्म भरेंगे ना उसको कैंसिल कर दिया जाएगा। फोर्थ पॉइंट की बात करें कि परीक्षार्थी द्वारा एक या अधिक विषय हेतु एक ही आवेदन पत्र भरा जाएगा तथा इकट्ठा शुल्क जमा करवाना करवाएगा। पुनः जांच हेतु जमा शुल्क वापस नहीं किया जाएगा। यदि आपको एक से ज़्यादा सब्जेक्ट में यदि rechecking का फॉर्म भरना है तो एक ही फॉर्म आपको अप्लाई करना पड़ेगा, अलग अलग नहीं करना। और जो आपकी फीस है वो वापस नहीं होगी, इसका आपको ध्यान रखना है।
फिफ्थ पॉइंट की बात करें कि पुनः जांच यानी कि rechecking में यदि किसी विषय विषयों में कम अंक होंगे तो उसके कम हुए अंक मान्य होंगे, पहले अर्जित किए अंक मान्य नहीं होंगे। देखो इस बात को थोड़ा आपको अच्छे से समझ लेना है, फिर बाद में डाउट नहीं रहना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप इसको अच्छे से समझिए एक बार, ठीक है। इस पॉइंट में देखिए यहाँ पे बताया गया है साफ साफ कि पुनः जांच यानी rechecking के दौरान यदि किसी विषय में आपके नंबर कम होते हैं तो जो कम नंबर हो चुके हैं, यानी कि पहले आपके मान लेते हैं ये जो है पैंसठ नंबर थे, यानी कि यहाँ पे मैं एक बार इसका जो कलर चेंज कर लेता हूँ, मान लेता हूँ किसी कैंडिडेट के जो है पहले पैंसठ नंबर थे और उसको rechecking का फॉर्म भरा तो उसके नंबर हो गए तिरसठ। rechecking का मतलब होता यही है कि उसमें केवल आपके जो है Marks काउंट किए जाते हैं, यानी कि rechecking का मतलब क्या होता है, Marks काउंट, यानी कि जो नंबर आपको दिए गए हैं उनको दोबारा से काउंट की, काउंटिंग की जाएगी और काउंटिंग के दौरान यदि आपके नंबर कम हो गए तो पैंसठ के जो है तिरसठ कर दिए जाएंगे, और अगर ज़्यादा हो गए, मान लेते हैं आपके नंबर जो है सिक्सटी सेवन हो गए तो ज़्यादा कर दिए जाएंगे। rechecking में दोनों होने के चांसेस, आपके नंबर कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। यदि आपको लगता है कि मेरा पेपर अच्छा हुआ है तभी आप जो है यानी कि revaluation का फॉर्म अप्लाई करें, और आपको लगता है कि मेरी काउंटिंग वगैरह में गलती हो सकती है तो आप rechecking का भर सकते हैं। तो दोनों के फायदे भी और नुकसान भी। आगे बात करते हैं सिक्स पॉइंट, परीक्षार्थी को पुनः जांच की सुविधा केवल <coughs> सॉरी परीक्षार्थी को पुनः जांच की सुविधा यानी कि rechecking की सुविधा केवल तभी मिलेगी जब उसकी जो उत्तर पुस्तिका उपलब्ध होगी। ये पॉइंट पहले भी आ चुका है। यदि किसी कारण से आंसर शीट उपलब्ध नहीं होती है तो परीक्षार्थी के जो प्राप्त अंक पहले दिए गए वही दर्शाए जाएंगे और आपकी जो फीस है वो आप वापस दे दी जाएगी। सेवन्थ पॉइंट में बताया गया है कि आपका जो रिजल्ट है बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। एट्थ पॉइंट में बताया गया है कि आपकी जो है आंसर शीट किसी भी कैंडिडेट माता पिता को या फैमिली को नहीं दिखाई जाएगी। नाइन्थ पॉइंट में बताया गया है कि पुनः जांच केवल लिखित परीक्षा के लिए करवाई जा सकती है, यानी कि rechecking का जो फॉर्म है केवल रिटर्न जो पेपर हुए हैं उनका होगा, प्रैक्टिकल वाले जो सब्जेक्ट हैं, कोई अगर ऐसा प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट है उसका नहीं होगा। टेंथ पॉइंट में बताया गया कि यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप भिवानी न्यायालय, भिवानी कोर्ट में जो आप इससे संबंधित कार्रवाई जो है कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे देखेंगे तो इंग्लिश में यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पे डिटेल में आपको समझा दिया है, मैं लास्ट में आपको कंक्लूजन बता देता हूँ कि आपको कौन सा फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं देखिए revaluation के बारे में, यानी कि revaluation. और यहाँ पे देखिए पहला मैं जो है इसको revaluation कॉलम मान लेता हूँ, नेक्स्ट जो है rechecking. Revaluation में आपका पूरा पेपर चेक होगा, यानी कि इसमें जो आपके नंबर इंक्रीज भी हो सकते हैं और सेम भी रह सकते हैं, तो दोनों चांसेस हैं। rechecking में आपके दोनों चांसेस हैं कि नंबर कम भी हो सकते हैं और ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। देखिए revaluation का मतलब ये है कि आपका पेपर दोबारा से पूरा चेक होगा, पहले जो Marks टीचर के द्वारा दिए गए उनको हाइड करके पूरा पेपर दोबारा से चेक किया जाएगा। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें हम rechecking की, तो rechecking में केवल जो है Marks काउंट किए जाएंगे, यानी कि जो नंबर आपको दिए गए हैं उनकी दोबारा से बस काउंटिंग होगी और ज़्यादा कुछ नहीं होगा।
अब रिवोल्यूशन के बारे में बात कर लेते हैं। रिवोल्यूशन की जो फीस है यहाँ पे हज़ार रुपये है पर सब्जेक्ट, यानी कि एक सब्जेक्ट के आपको हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। वहीं पे rechecking की जो है एक सब्जेक्ट की फ़ीस रहेगी ढाई सौ रुपये, यानी कि rechecking और revaluation में दोनों में जो फीस का इतना ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। अब मैं आपको कंक्लूजन बताता हूँ लास्ट में। देखिए, यदि आपका पेपर अच्छा हुआ है, आपको लगता है कि मेरा जो पेपर है वो बेस्ट हुआ है, बहुत अच्छा है, मेरे इतने Marks कट ही नहीं सकते, तो मेरी एडवाइस यही है कि आप जो है re-evaluation का जो फॉर्म अप्लाई करें, रिवोल्यूशन का फॉर्म जो है अप्लाई करें, ताकि आपके रुपये तो हज़ार लगेंगे लेकिन उसमें श्योरिटी हो जाएगी कि आपका जो पास होने का चांसेस हो जाएंगे, आप पास हो सकते हैं। और अगर बाई द चांस आपके नंबर नहीं बढ़ते हैं, मान लेते हैं आपके 25 नंबर हैं, ठीक है, और आपके नंबर नहीं बढ़ते हैं तो 25 तो आपके फिर भी रहेंगे, ठीक है। और अगर आपके नंबर बढ़ गए तो आपकी ये मान के चलिए पास होने के चांसेस भी हैं। लेकिन rechecking में यहाँ पे आपके जो है नंबर तो बढ़ेंगे, लेकिन अगर नंबर कम हो चुके हैं, काउंटिंग में गलती की है, तो rechecking में आपके Marks जो है कम होने के भी चांसेस हैं। तो ये रिस्क आपको लेना पड़ेगा। लेकिन अगर पेपर आपका बढ़िया हुआ है तो मेरी एडवाइस ये है कि आप जो है बिल्कुल rechecking का यानी कि पुनर्मूल्यांकन का जो फॉर्म अप्लाई करें। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करें। कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। यदि आपको एग्जाम नोट्स, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, प्रैक्टिकल फाइल वगैरह डाउनलोड करनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.